एक रुपये में मिलने वाली इस फर्टिलाइज़र को पाँच मिनट में फटाफट बनाकर आप तुरंत ही अपने गुड़हल के प्लांट में दे सकते हैं। इस टाइम अगर आप गुड़हल के प्लांट में इस फर्टिलाइज़र का यूज़ करेंगे तो आपको रिज़ल्ट कुछ इस तरीके से मिलेगा। सबसे पहले मैं अपने गुड़हल के प्लांट को आपको पहले दिखा देती हूँ। इसमें इतनी अधिक मात्रा में फूल आ रहा है कि जितने ब्रांचेज है, हर ब्रांच में चार से पाँच कलियाँ बनी हुई है। और ये सामने फ्रंट से तीन से चार प्लांटें हैं और सारी हाइब्रिड है। तो इस टाइम नवंबर में देखिए हाइब्रिड में भी कितनी अधिक मात्रा में फूल दे रहा है और फूलों की साइज़ के साथ साथ कलियाँ कितनी बड़ी बड़ी है। तो ऐसे बड़े बड़े साइज़ के फूल और कलियाँ अगर आप चाहते हैं तो इस फर्टिलाइज़र का यूज़ आप तुरंत झटपट बना के आज ही अपने प्लांट पे अप्लाई ज़रूर करें। तो सामने ये है फर्टिलाइज़र जिसका इस्तेमाल मैं करके अपने पौधे से बहुत अधिक मात्रा में फूल लेती हूँ। ये कॉफ़ी पाउडर है फ्रेंड्स जो मार्केट में हमें हर दुकान में मिल जाती है और इनकी जो स्टार्टिंग प्राइस होती है, एक रुपये की भी पैकेट मिल जाती है और दस रुपये की भी पैकेट मिल जाती है। तो मैं ये दस रुपये की पैकेट इसलिए लेके आती हूँ क्योंकि मेरे पास काफ़ी सारे प्लांट हैं और सभी प्लांट में एक ही साथ में इसका यूज़ करती हूँ और उसी का रिज़ल्ट ये सामने है जो मेरे पौधे में इतनी अधिक मात्रा में अभी नवंबर में आप फूल देख सकते हैं। तो चलिए इस एक रुपये के फर्टिलाइज़र को हमें कैसे देना है अपने प्लांट पे वो देख लेते हैं। तो अब कॉफ़ी पाउडर किसी भी कंपनी का ला सकते हैं और अगर आप छोटा एक रुपये का पैकेट लेके आ रहे हैं तो एक बार में उसका यूज़ आप कीजिए। सामने ये चार पौधा है फ्रेंड्स, इन चारों पौधे में मुझे आज ही फर्टिलाइज़र देना है। तो मैं एक छोटा स्पून भर के ये कॉफ़ी पाउडर लूँगी। अगर आपका एक ही पौधा है तो आप थोड़ा सा आधा स्पून से कम कॉफ़ी पाउडर ले सकते हैं। और वैसे मैं पंद्रह दिन के बाद बाद इनमें कॉफ़ी पाउडर का यूज़ करती हूँ, इसीलिए मैं एक चम्मच का ही यूज़ करती हूँ। अगर आप एक महीने के बाद कर रहे हैं तो आप वन हाफ स्पून का यूज़ कर सकते हैं और इसे पानी में अच्छी तरह घोलना है सही तरह, क्योंकि अभी ठंड का टाइम है फ्रेंड्स, कॉफ़ी पाउडर ठंड पानी में जाते ही जम जाता है। तो मैं अच्छी तरह इसे मिक्स कर लिया है और देखिए कलर कुछ इस तरीके से बन जाता है, हल्के सी ब्राउन कलर हो जाता है इसका। नॉर्मल सादा पानी में ही आप कॉफ़ी पाउडर को मिक्स ज़रूर करें और अगर बोतल है तो बोतल में एक चम्मच डाल के आप उसे अच्छी तरह शेक करने से भी जल्दी से वो घुल जाएगा। जब कॉफ़ी पाउडर अच्छी तरह घुल जाए तो आप इसे तुरंत अपने प्लांट पे दे सकते हैं कुछ इस तरीके से। एक सही सही मात्रा आप दे सकते हैं कि आपका पौधा कितना है, उस अकॉर्डिंग आप इस फर्टिलाइज़र को दे दीजिए। फर्टिलाइज़र देने के बाद फ्रेंड्स हमारा काम यहाँ ख़त्म नहीं होता है। फर्टिलाइज़र देने के बाद हमें दो काम बहुत अधिक मात्रा में हमारे पौधे में ध्यान रखना होता है। सबसे पहला जो काम होती है वो होती है गुड़ाई।
पौधों में हम खाद तो दे देते हैं, लेकिन गुड़ाई करना भूल जाते हैं। गुड़ाई एक ऐसा काम होता है फ्रेंड्स जो बहुत ही ज़्यादा कंपलसरी और हमारे पौधे के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो हफ्ते में एक दिन का आप फिक्स रखिए कि किस दिन आप फ्री हो रहे हैं, तो एक खुरपी या कोई भी छुरी लेके आप अच्छी तरह गुड़ाई कर सकते हैं। जब भी पानी दे तो पानी देने से पहले अगर गुड़ाई कर रहे हैं या खाद देने से पहले अगर गुड़ाई कर रहे हैं तो बहुत अच्छा रिजल्ट हमें जल्दी दिखने को मिल जाता है। गुड़ाई करने से हमें दो बेनिफिट होता है। एक तो हमारी जो मिट्टी है वो भुरभुरी रहती है और जब हम इसमें खाद और पानी देते हैं तो डायरेक्ट रूट्स तक पहुंच जाती है और हमारा जो पौधा है उस फर्टिलाइज़र को लेके हमें रिज़ल्ट बहुत जल्दी देता है। तो ये है हमारा पहला काम। दूसरा काम जो है इस टाइम विंटर में क्या होती है, गुड़हल की जो पत्तियाँ होती है वो पीली पड़ जाती है क्योंकि ठंड की वजह से इनकी पत्तियाँ थोड़ी सी पीली हो जाती है। तो ये जितनी भी पत्तियाँ पीली हो जाती है फ्रेंड्स, इनको एक डस्टबिन या पॉलीथीन में आप भर के रखिए क्योंकि इससे हम बाद में खाद बना सकते हैं। तो समय समय पर जब भी आप पानी दे रहे हैं, जितनी भी पत्तियाँ ऐसी पीली हो जाती है गुड़हल की, उनको रिमूव ज़रूर कीजिए। तो देखिए आपसे बात करते करते फ्रेंड्स मैंने कितनी सारी ये सूखी हुई पत्तियों को हटा लिया है और कितने ढेर सारे थे फ्रेंड्स जो हम इग्नोर कर देते हैं और इससे हमारा प्लांट ज़्यादा हेल्दी भी नहीं रहता और दिखने में भी बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। तो ये काम भी ज़रूर करें। इसके साथ साथ फ्रेंड्स है और एक काम ज़रूर करें, जब भी आप पानी दें गुड़हल के प्लांट में तो उसे शावर ज़रूर करें। शावर करने से देखिए हमारा जो पौधा है एकदम खिलखिला उठता है, इनकी ऊपर जो डस्ट रहते हैं वो धुल भी जाता है और इस टाइम तो वैसे इंसेक्ट का कोई अटैक नहीं होता है। इंसेक्ट सबसे ज़्यादा मिलीबग हमारे गर्मी के सीज़न में लगता है, विंटर सीज़न में गुड़हल में नहीं लगते। तो गुड़हल खिले खिले से रहते हैं जब पानी हम इसमें अच्छी तरह शावर कर देते हैं। और शावर करने से फ्रेंड्स जो खिले हुए हमारे फूल और कलियाँ होती है वो भी तरोताज़े लगते हैं, बहुत ही सुंदर लगते हैं। तो ये थे कुछ काम फ्रेंड्स खाद देने के साथ साथ हमें करते ज़रूर रहना चाहिए। इससे हमारा पौधा फूलों के साथ साथ कलियाँ भी बनाती रहती है और हमारे प्लांट में कभी भी फूलों की कमी बिल्कुल भी नहीं होती है। तो एक रुपये की फर्टिलाइज़र है फ्रेंड्स, फटाफट पाँच मिनट में बना के अभी आप अपने प्लांट पे यूज़ ज़रूर करें। आपको फिफ्टीन से वन मंथ में बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा, ये हंड्रेड परसेंट मेरी गारंटी है। और इसी का रिज़ल्ट ये सामने दिखा रही हूँ, ये हाइब्रिड फ्लावर है, देखिए कितने बड़े साइज़ के इनके फूल खिल रहे हैं। ये देखिए कितने बड़े साइज़ के और दो फूल खिले हुए हैं और कलियाँ कितनी सारी बनी हुई है। ज़्यादा बड़ा मेरा प्लांट नहीं है। और ये देखिए यहाँ पर भी कली बनी हुई है। तो बस इसी खाद का यूज़ मैं करती रहती हूँ और मुझे रिटर्न में इतने खूबसूरत फूल मिलते हैं। तो पूरे सर्दी फ्रेंड्स इसी खाद का इस्तेमाल आप करें और अपने गुड़हल के पौधे से आप लगातार फूल लें।
तो आज की video में इतना ही है फ्रेंड्स। वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और चैनल में अगर आप हमारी पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं फ्रेंड्स। जय हिंद, जय भारत, राधे राधे।